नमस्कार दोस्तों तो ये है Hero MotoCop की Xtreme 160R आज आप देखेंगे इसका रिव्यू हेलो फ्रेंड्स तो ये है Hero की Xtreme 160R BS6 मॉडल आज आप देखेंगे इसका पूरा रिव्यू नीचे स्पेसिफिकेशन्स आते रहेंगे आप चेक आउट करते रहेंगे front का आप area देख सकते हैं काफी sporty लग रहा है beautiful सी आपको feel आ रही होगी यहां से आईए इसका पूरा आपको close look दिखा देते हैं यह front में आप headlight setup देख सकते हैं जो की full LED है with LED DRLs और साथ में LED indicators आपको दिख जाते हैं और यह pearl white color है काफी जबर्दस लग रहा होगा यह broad section आप देख सकते हैं टायर का, front का यहां पे suspension जो आपको telescopic type मिल जाते हैं जो की anti-friction bush के साथ आते हैं एक अच्छा feature है जो brakes जो हैं आपको इसमें आगे और पीछे दोनों disc मिल जाते हैं, front में आपको ABS मिल जाता है पीछे आपको single disc मिल जाता है tire size का area आप पूरा देख सकते हैं नीचे से, पूरा look ले लीजिए जबर्दस काड़ी है यह, aerodynamic shape है काफी अच्छा, hero की badging, extreme की badging आप चारों तरफ देख सकते हैं speedometer जो है, इसका inverted LCD console है जिसमें कि आपको good day or night visibility मिल जाती है यहाँ पर आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी speed, rpm, fuel and all that जो भी आप देखना चाहते हैं यहाँ पर आपको सारे detail इस console पर मिल जाएगी एक जबर्दस feature है यह इस bike का तो I hope आप यह आपको अच्छा लगा होगा यहाँ से आप देखें तो काफी अच्छी grip प्रोवाइड करी गई है handle पर जो कि एक firm grip प्रोवाइड करती है आप किसी भी rider को एक safety feature के तरह से और long riding के तरह से अच्छी चीज़ है यह parking switch दिया गया है जो कि एक unique feature है इस bike का यहाँ से आप देखेंगे तो engine kill switch आपको मिल जाता है speed pickup जो है bike का वो 0-60 km per hour है 4.7 seconds में जो आप achieve कर सकते है और यह अच्छा feature है यह accelerator का लीवर देख सकते है ORVM जो आपको matte black finish में दिया गया matte black और white color का का अफ़ अच्छा यूसेच किया गया है यहाँ पे आपको कुछ set of rules और cautions दिये गए है gear और helmets related यह आप fuel capacity जो है इसकी 12 liters की है fuel lead area आप देख सकते है silver finish में दिया गया extreme 160R की badging dual tone में आपको tank मिलता है aerodynamic shape तीन color options आते हैं इसमें red, white and blue कोई भी आप color चूस कर सकते हैं seating capacity दो लोग की काफी अची cushion seat प्रोवाइड करी गई है aerodynamic shape दिया गया इसमें भी आपको जो rear light setup है वो आपको LED tail lamp मिल जाता है with indicators पीछे आप तनुष खीरो की काफी अची aging देख सकते हैं जो की wallier के city center में है तो आप यहाँ पे आके check out कर सकते हैं bike और purchase भी कर सकते हैं rear wheel जो है काफी आपको broad दिया गया है जो एक अच्छी grip प्रोवाइड करता है आपको अगर आप bike tilt भी करते हैं तो कोई issue नहीं होता है weight जो है 139.5 kg है double disc में और single disc में यह आपका 1 kg कम हो जाता है engine यहाँ देख सकते है जो look है बहुत ही जबरदस दिया गया fuel जो system है advanced दिया गया यहाँ पर आपको काफी अची fuel economy प्रोवाइड करता है dimensions आपको length width height का idea यहाँ से हो जाएगा नीचे specification भी वहने दे रखी हैं चेक कर सकते हैं wheel base ground clear and seat height सब चीज़ें बहुत जबरदस्थ हैं इसमें और आईए आपको पीछे का wheel section area फिर से दिखातेता है gear transmission जो इसमें 5 speed constant mesh मिल जाता है monoshock बिलता है आपको यह देखिए यहाँ पर कुछ specifications भी दी गई है monoshock जो है आपको 7 way adjustable है तो आप किसी भी तरह से adjust इसको कर सकते है अपनी riding position के साब से यह footrest जो है इसमें rubber की grip provide करीगी है silver finish में है बहुत अच्छा look आ रहा है इसका कैसा लगा आपको वीडियो आई होप आपको अच्छा लगा होगा वीडियो को like करें, comment करें, share करें और channel को subscribe करें thank you, thanks for watching the video, जैहिंद आप देशसक्ते है, this time's join cluster आपको एक बर अवरान करके दिखा देते हैं देखें स्के एग्सास्टनाट कैसा है आपी लोग नौइस एंजन की झाल झाल